Hello everyone, welcome to my channel My English Book. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे William Wordsworth की बायोग्राफी को। William Wordsworth English literature में रोमांटिक एज के सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट राइटर हैं। आपका इंग्लिश का कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे N T A U G C NET हो, चाहे पीजीटी का एग्ज़ाम हो, William Wordsworth से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्योंकि एक इम्पोर्टेंट राइटर हैं। तो एक डीप स्टडी करेंगे हम इस वीडियो में William Wordsworth की बायोग्राफी को लेकर के। तो इनकी बायोग्राफी बिगिन करने से पहले मैंने एक यहाँ पे ट्री बनाया है, फैमिली ट्री है ये William Wordsworth का। इसमें William Wordsworth की पूरी फैमिली के बारे में मैंने बताया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए एक्चुअल में William Wordsworth कौन है। तो सबसे पहले देखिए William Wordsworth का लाइफ स्पेंड क्या है। ये 1770 में बॉर्न हुए थे, 1850 में इनकी डेथ हो गई थी। इनके पेरेंट्स है, इनके फादर का नाम है जॉन वर्ड्सवर्थ और इनकी मदर है एने कुकसन। तो इन दोनों के ये पांच किड्स थे। इनमें से जो दूसरे नंबर पर थे वो थे William Wordsworth, यानी कि ये सभी William Wordsworth के सिबलिंग्स हैं। तो एक बार हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो William Wordsworth के एल्डर ब्रदर हैं, इनका नाम है रिचर्ड वर्ड रिचर्ड वर्ड्सवर्थ, ये एक लॉयर है। उसके बाद William Wordsworth का जन्म हुआ था। उसके बाद William Wordsworth की सिस्टर जिनका नाम डोरोथी वर्ड्सवर्थ था, इनका लाइफ स्पेंड भी आप एक बार अच्छे से ध्यान कर लीजिए, 1771 से 1855। William Wordsworth की बायोग्राफी में इनकी सिस्टर डोरोथी वर्ड्सवर्थ एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है क्योंकि William Wordsworth और डोरोथी वर्ड्सवर्थ इन दोनों के बीच में काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग थी। उसके बाद इनके एक और ब्रदर आते हैं जिनका नाम है जॉन वर्ड्सवर्थ, इनकी 1805 में डेथ हो गई थी। और उसके बाद क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर वर्ड्सवर्थ आते हैं जो कि एक स्कॉलर हैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में। तो ये सभी हैं जॉन वर्ड्सवर्थ और एन कुकसन के किड्स, जिसमें हम पढ़ेंगे इनको William Wordsworth को। हम देखते हैं William Wordsworth की फैमिली में कौन-कौन है। ठीक है, William Wordsworth की देखिए, William Wordsworth की एक पार्टनर थी, इनकी बिलव्ड थी, जिनका नाम था एनेटी वैलन। ये फ्रांस में थी। William Wordsworth 1790 में William Wordsworth पहली बार फ्रांस गए थे, जहां पे इनकी मुलाकात एनेटी वैलन से हुई। एनेटी वैलन और William Wordsworth की एक बेटी है जिसका नाम है कैरोलाइन। कैरोलाइन से William Wordsworth तब तक नहीं मिल पाए थे जब तक वो 9 साल की थी, यानी कि कैरोलाइन के जन्म के 9 साल बाद William Wordsworth अपनी बेटी अपनी बेटी कैरोलाइन से मिले थे।
और यहाँ पे देखिए William Wordsworth की बिलव्ड एनेटी वेलन है, लेकिन उनकी वाइफ, उन्होंने शादी की थी मैरी हचिनसन से। अब मैरी हचिनसन और William Wordsworth के कितने किड्स हैं यहाँ पे इनको देख लेते हैं। एक सन है जॉन वर्ड्सवर्थ, डॉटर जिसका नाम डोरोथी और डोरा दोनों हैं, ठीक है, इसी को डोरोथी भी कहते हैं और इसी को डोरा भी कहते हैं, वर्ड्सवर्थ, जिस जिनकी डेथ 1847 में हो गई थी। सन थॉमस जिनकी डेथ 1812 में हो गई थी। डॉटर एक और है जिसका नाम कैथरीन है, इनकी भी 1812 में डेथ हो गई थी। और एक और इनका बेटा है जिसका नाम है William Wordsworth. और इनके बजम फ्रेंड है, इनके इंटीमेट फ्रेंड है, ये सभी को पता है, सैमुअल टेलर कॉलरिज। तो ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया है William Wordsworth का कंप्लीट एक फैमिली ट्री। अब आपको पता चल गया है William Wordsworth कहाँ से बिलोंग करते हैं, इनकी फैमिली के बारे में आपको एक अच्छे से आइडिया हो गया है कि इनकी फैमिली में कौन-कौन है। अब आइए अब हम पढ़ते हैं William Wordsworth के बारे में। William Wordsworth को नेचर पोएट भी कहा जाता है, लेक पोएट भी कहा जाता है। नेचर पोएट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये नेचर के बारे में लिखते हैं। लेक पोएट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लेक डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। आपको पता होगा इंग्लिश लिटरेचर में तीन राइटर्स को लेक पोएट कहा जाता है, William Wordsworth, S T Coleridge और रॉबर्ट साउदी। ये तीन लेक पोएट है जिनमें से एक William Wordsworth है। William Wordsworth 7 अप्रैल 1770 में बॉर्न हुए थे, कहाँ पे? क्यूम्बरलैंड कोकरमाउथ में। और इनकी डेथ हुई थी 23 अप्रैल 1850 में, 80 इयर्स के थे ये। कहाँ पे इनकी डेथ हुई थी? एट रायडाल वेस्ट मोरलैंड इंग्लैंड में। इनके फादर का नाम है जॉन वर्ड्सवर्थ, मदर का नाम है एन कुकसन, वाइफ का नाम है मैरी हचिनसन। यहाँ पे मैरी हचिनसन का लाइफ स्पैन लिखा हुआ है। पार्टनर इनकी है एनेटी वैलन। यहाँ पे देखिए, lost his mother at the age of seven. William Wordsworth जब सात साल के थे तब इनकी मदर की, और जब ये तेरह साल के थे तब इनके फादर की डेथ हो गई थी। William Wordsworth लेक पोएट के नाम से भी जाने जाते हैं। पोएट लॉरिएट ये रहे थे 1843 से 1850 तक ये पोएट लॉरिएट रहे थे। आफ्टर मदर्स डेथ, इनकी मदर की डेथ के बाद इनको हॉकशेड ग्रामर स्कूल भेज दिया गया था। उसके बाद इन्होंने आगे की studies Saint John's College Cambridge से की है। 1791 में इन्होंने अपनी बीए की डिग्री कंप्लीट की थी।
और इनके बजम फ्रेंड एच टी कॉलरेज है। एच टी कॉलरेज से इनकी मुलाकात कब हुई थी? 1795 में हुई थी। 1802 में मैरी हचिनसन से इनकी शादी हुई थी। इनके मदर और फादर का डेथ ईयर भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप राइट डाउन कर लीजिए, कई बार एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। मदर की डेथ हुई थी 1778 में और फादर की डेथ हुई थी 1785 में। William Wordsworth made his debut as a writer in 1787। Write down कर लीजिए। 1787 में इन्होंने राइटर के तौर पे अपना डेब्यू किया था। इन्होंने क्या पब्लिश किया था? पब्लिशिंग अ सोनेट जिसका नाम इन 1798 इनका एक काफ़ी पॉपुलर वर्क आया था जिसका नाम था लिरिकल बैलेड्स, वॉज पब्लिश्ड 1798 में लिरिकल बैलेड पब्लिश हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है लिरिकल बैलेड कब पब्लिश हुआ था। आंसर है इसका 1798। लिरिकल बैलेड के बहुत सारे एडिशन है, चार एडिशन है। मैं चारों एडिशन की पब्लिश पब्लिशन डेट आपको बताऊंगी। अभी हम देखते हैं फर्स्ट एडिशन कब आया था, 1798 में आया था। इसमें टोटल 23 पोएम्स थी, टोटल 23 पोएम्स थी। It began with H T Coleridge. ये शुरू होता है, इसमें जो पहली पोएम है वह एच टी कॉलरेज की लिखी हुई है, the rime of ancient mariner. और जो इसमें लास्ट पोएम है वो William Wordsworth के, जिसका नाम है Tintern Abbey. In 1798 William Wordsworth started to write an autobiographical poem named the Prelude. आप सभी को पता होगा ये काफ़ी पॉपुलर वर्क है William Wordsworth का। 1798 में इन्होंने द प्रेल्यूड को लिखना बिगिन कर दिया था और ये कंप्लीट हुई थी 1805 में और पब्लिश हुई थी पोस्ट ह्यूमसली 1850 में। In 1793 first poem published name an evening walk and descriptive sketches. In 1795 in Somerset met H T Coleridge. मैंने आपको बताया है एच टी कॉलरेज से इनकी पहली बार मुलाकात 1795 में हुई थी। किस जगह हुई थी? सोमरेस्ट में हुई थी। अभी देखते हैं हम लिरिकल बैलेड्स के फोर एडिशन कब कब पब्लिश हुए थे। देखिए लिरिकल बैलेड का जो पहला एडिशन था 1798 में आया था। सेकंड एडिशन जिसको प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड कहा जाता है 1800 में आया था। थर्ड एडिशन 1802 में और फोर्थ एडिशन 1805 में आया था। सेकंड एडिशन जो लिरिकल बैलेड का था उसमें एक प्रीफेस भी ऐड है, that's why उसको प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड कहा जाता है। 1798 में लिरिकल बैलेड का जो एडिशन आया था उसमें टोटल 23 पोएम्स थी, जिसमें से 4 एच टी कॉलरेज की और 19 William Wordsworth की थी।
Lyrical Ballads preface regarded as romantic manifesto. ये 1798 में लिरिकल बैलेड जब पब्लिश हुआ था, जिसको एस टी कॉलरिज और William Wordsworth दोनों ने लिखा था, उसी से इंग्लिश लिटरेचर में रोमांटिक एज का आगाज माना जाता है। That's why जो लिरिकल बैलेड का प्रीफेस है उसको रोमांटिक एज का मैनिफेस्टो भी रिगार्ड किया जाता है। Between 1795 to 1797 he wrote only play named. देखिए William Wordsworth ने एक प्ले भी लिखा था जिसका नाम है the borders. ये एक वर्स ट्रेजेडी है set during the reign of King Henry third of England. उसके बाद Thomas Harris rejected to perform this play on stage. देखिए ये जो प्ले था ये बेस था किंग हेनरी थर्ड के रेन के ऊपर इंग्लैंड में जो थे, लेकिन थॉमस हैरिस ये एक पर्सन थे जिन्होंने रिजेक्ट कर दिया था इस प्ले को स्टेज पर परफॉर्म होने से। अब आइए हम डिस्कस करते हैं William Wordsworth के लिखे हुए वर्क्स को। सबसे पहले हम बात करते हैं इनके most popular work the Prelude की। ये एक ऑटोबायोग्राफिकल पोएम है, ब्लैंक वर्स में लिखी हुई है। इसका जो प्रेजेंट टाइटल है इसको दिया है मैरी हचिनसन ने। ये पोस्ट ह्यूमसली पब्लिश हुई थी, William Wordsworth की डेथ हो गई थी उसके बाद ही पब्लिश हुई थी, और ये जो इसको टाइटल है ये उनकी वाइफ मैरी हचिनसन ने प्रोवाइड कराया था। प्रेल्यूड की तीन बुक्स में, ये तीन वर्जन्स में आई थी। फर्स्ट वर्जन का पब्लिश हुआ था 1799 में जिसमें दो बुक्स थी। सेकंड वर्जन 1805 में पब्लिश हुआ था जिसमें 13 बुक्स थी, और थर्ड वर्जन जो 1850 में पब्लिश हुआ था इसमें 14 बुक्स थी, और इसका एक सबटाइटल भी है growth of a poet's mind and autobiographical poem. इसी the prelude का एक और टाइटल भी है the poem to Coleridge. ये आप याद रखिएगा, पूछ लेते हैं कई बार एग्जाम्स में कि इनके क्या अदर और टाइटल हैं। William Wordsworth की जब डेथ हो गई थी तो इनको बरी किया गया था Saint Oswald church in Grasmere में। William Wordsworth की लिखी हुई फाइव पोएम्स को लूसी पोएम्स कहा जाता है। इन लूसी पोएम्स में कौन-कौन सी पोएम्स आती हैं उनके नाम आपके सामने हैं। पहली है strange fits of passion have I known. Second है she dwelt among the untrodden ways. Third है I travelled among among unknown man. Fourth है three years she grew in sun and shower. इसी पोएम का एक और नाम है जो है एजुकेशन ऑफ नेचर। फाइव है a slumber did my spirit seal. ये पांच पोएम्स William Wordsworth ने लिखी है जिनको लूसी पोएम्स भी कहा जाता है।
William Wordsworth अक्सर अपनी पोएम में एक नेम का जिक्र किया करते थे जो है लूसी। ठीक है, लूसी ये बहुत बार लिखते थे, एड्रेस करते थे किसी गर्ल को जिसका नाम होता है लूसी। इनके अदर वर्क्स भी हम देख लेते हैं जो कब आए थे और कब पब्लिश हुए। लिरिकल बैलेड 1798 में आया था। टिंटन एबे, टिंटन एबे का कंप्लीट टाइटल है lines composed a few miles above Tintern Abbey. Tintern Abbey का फुल टाइटल भी आप ध्यान रखिए, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। 1798 में ये भी पब्लिश हुआ था। The world is too much with us, ये एक सोनेट है, 1802 में आया था। I wander lonely as a cloud daffodils, ये 1807 में पब्लिश हुआ था। और इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी 1807 में आया था। The solitary reaper, ये काफ़ी पॉपुलर पोएम है William Wordsworth की, 1804 में ये पब्लिश हुई थी। The excursion, ये 1814 में पब्लिश हुई थी। इसमें 9 बुक्स हैं और इनका वन एंड ओनली प्ले जो मैंने आपको बताया वर्स्ट ट्रेजेडी है, 1842 में आया था। वी आर सेवन्स, इनकी एक काफ़ी पॉपुलर पोएम है, 1798 में ये पब्लिश हुई थी। द रिक्लूज 1880 में पब्लिश हुआ था। लूसी ग्रे 1800 और माइकल 1800 में पब्लिश हुई थी। कुछ और पॉइंट्स डिस्कस करते हैं William Wordsworth के बारे में। William Wordsworth एक बात कहते हैं जिसको आप राइट डाउन कर लीजिए, हो सकता है एग्जाम्स में पूछी जाए। The language of poetry is a selection of the real language of the man, ये William Wordsworth कहते हैं। In Biographia Literaria chapter 14 Samuel Taylor Coleridge ने क्रिटिसाइज किया है William Wordsworth की थ्योरी ऑफ पोएटिक डिक्शन को। Aldous Huxley called William Wordsworth red in tooth claw. इसको आप अच्छे से राइट डाउन कर लीजिए, हो सकता है इसको एग्जाम में पूछा जाए कि किसने William Wordsworth को रेड इन टूथ क्लो कह के एड्रेस किया है, बुलाया है, तो उसका नाम होगा एडोलस हक्सले। और कब उन्होंने उनको ऐसा कहा है, उनके ऐसे में William Wordsworth in the Tropics में। William Wordsworth के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स है जिनके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले the solitary reaper की बात करते हैं। ये एक लिरिकल बैलेड है, inspired by him and his sister Dorothy से इंस्पायर होकर इन्होंने इसको लिखा है और इसकी ओपनिंग लाइंस है behold her single her field. The solitary reaper का मतलब होता है, रीपर कहते हैं जो फसल को काटता है, सॉलिटरी मतलब एकांत। तो इसमें एक ऐसी लड़की की बात की गई है जो अकेले में फसल काट रही है। उसके बाद वी आर सेवन देखते हैं, ये भी एक लिरिकल बैलाड है।
अ डिस्कशन बिटवीन, ये एक डिस्कशन है between an adult poetic speaker and a little college girl. Tintern Abbey की बात करता है। टिंटन एबे की ओपनिंग लाइंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी ओपनिंग लाइंस है five years have passed five summers with the length, और इसको ब्लैंक वर्स में लिखा गया है। ओड टू ड्यूटी की बात करते हैं। ओड टू ड्यूटी उन्होंने लिखी है inspired by hymn to adversity by Thomas Gray. उनकी पोयम है एक माइकल, ये देखते हैं पेस्ट्रोल पोयम है। ये शेफर्ड की स्टोरी के बारे में बताती है। इसमें जो माइकल है उसके बेटे का नाम ल्यूक है और एक इसमें माइकल का कॉटेज का जिक्र किया गया है जिसका नाम है दी इवन स्टार। जो उनके कॉटेज है उसका नाम है the even star. The tables turn देखते हैं, इसमें आठ स्टेंजा हैं। लिरिकल बैलेड में पब्लिश हुई थी, जो फर्स्ट एडिशन 1798 में आया था उसमें पब्लिश हुई थी। It tells the importance of nature. The tables turn में William Wordsworth बताते हैं कि अपनी बुक्स को जरा छोड़कर एक बार नेचर को देखो, आपको नेचर से भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो इसमें वो नेचर की इम्पोर्टेंस को बताते हैं। इनकी एक और लिखी हुई पोएम है जिसका नाम है लंदन, जो 1802 में आई थी। इसको मिल्टन पोएम भी कहते हैं क्योंकि इसमें William Wordsworth जॉन मिल्टन को एड्रेस करते हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो William Wordsworth की बायोग्राफी के लिए ये वीडियो आपके लिए सफिशिएंट होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है so do not forget to subscribe this channel.